जैसरी राम बच्चो मैं आसोक सिसोधिया केरीर मैकिंग इस्टूटिन में आपका फिर से स्वागत करता हूँ हमने पिछले तीन वीडियो में प्रशनमाला पांस पॉंट एक, पांस पॉंट दो और पांस पॉंट तीन कर ली है आज अपन इस समांतर सेरी प्रशनमाला का कुछ मेतपुन परशनोत्रों का अधन करेंगे अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हैं तो आई बटन पर किलिक कीजिए ताकि आपको वो तीनों वीडियों देख सके आए हम मेतपुन परशनों को आज हल करते हैं तो देखो सबसे पहला किस्तर नमबर एक होता है अपने पास से स्टार्ट है किस्तर नमबर एक है किसी समांतर सेरी के एन पदों का योग 4N-N2 है कितना है 4N-N2 तो इसका पहला पद क्या होगा पहले दो पदों का योग क्या होगा इसी प्रकार तीसरे दस्वे और N पदों का योग या N वपत ग्याते कीजिए यह अपने को सब कुछ ग्याद करना है तो द्यान चे देखिए important सवाल है इसको पूरे को द्यान चे समझना सबसे पहले अपने को दे रखा है यह answer start अपने पास कि यह दे रखा है समांतर चेड़ी के N पदों का योग 4N माइनस N स्क्वेर N पदों का योग N पदों का योग अपने को दे रखा है SN वरावर 4N माइनस N स्क्वेर अब इससे यह पूछा जा रहा है कि प्रतम पद क्या होगा और जबकि मैंने पिछली वीडियो में बताया कि प्रतम पद होता है A1 या फिर होता है A जबकि यहां दे रखा है SN तो यहां इससे अपन प्रतम पद निकालेंगे तो देखो द्यान से देखना यदि मैं N का मान 1 रखता हूँ N का मान क्या रखेंगे 1 रखने पर तो मिरे पास क्या आता है S1 बराबर 4 गुणा 1 माइनस 1 का स्क्वार कितना आ गया S1 बराबर 4 1 4 N गुणा होगया 4 1 गम 4 होगया 1 का स्क्वार 1 होता है कितना आ गया 3 यह होगया मिरे पास S1 कितना आ गया 3 ध्यान रखना जो S1 होता है वो ही समांतर चेड़ी का एवन होता है तो अपने पास एस वन जितना है वो Ugh भी यहाद होगा अगला प्रतÉ झोच रहा हैं रिया कि प्रते हम दो पतों का योग यौढ़ियो और फिटे मetle और अब यहाँ के लिए हैं कि अनके मांद दो रख दे ताकि ँच ऐलाया दिए मांद क्या रखेंगे दो रखेंगे एला कमान और रखेंगे था क्या गिया गया disappointment लेकिन अपने पास Ayas2000 कितना आया है एवन आगए चार बस गया चार S2 कितना है, मेरे पास 4, लेकिन मेरे को दूसरा पद निकानना है, अब क्या, A2, तो यहां थोड़ा विशेज ध्यान दे, A2 निकानने का फोर्मुला है, S2 माइनस S1, तो देखो S2 कितना है मेरे पास 4 S1 कितना है मेरे पास 3 तो यह क्या हो गया 1 हो गया मेरे पास कितना हो गया 1 हो गया इसी परकार मैं N का मान 3 रखता हूँ इसने तीसरा पद भी पूछा है N का मान 3 रखता हूँ तो S3 आ जाएगा S3 आएगा तो कितना होगा चार गुना 3 माइनस 3 का स्क्वाइर 4 ती ये 12 12 में सिन हो गया तो कितना बचिया 3 बचिया अब मैं A3 निकालने जाओंगा तो वो जाएगा S3 माइनस S2 तो देखो कैसे करते हैं अपना आगे हल क्या पूछ रहा है A3 अपने को पूछ रहा है A3 बराबर S3 माइनस S2 तो S3 मेरे पास कितना है 3 S2 मेरे पास कितना है 4 तो 3 माइनस 4 बराबर माइनस का 1 हो गया ये तीसरा पद हो गया अपने पास माइनस का 1 दूसरा पक कितना होगा मेरे पास 1 और उसके बाद 2-3 बारी बारी से पहला क्या पूछा इसने पहले पूछा कि है तो पृष्वम में आपके पास क्या आ गया यह अगया सेकिंड पूछा इसने प्रत्म दो पदो का योग पुछा है प्रतम दो पदों का योग तो पहला पद कितना है मिरे पास तीन दूसरा पद मिरे पास कितना है एक तो दो प्लस में एक बराबर कितना हो गया तीन हो गया मिरे दूसरा पर कितना है मिरे पास एक आया और पहला पर कितना हिरे पास तीं पहला कितना में तीन और कितना हो गया ठीक तक को दिग्कट नहीं अच्छा अब आगे शनसने पूछ involve कि इसका दूसरा पद क्या है इसका दूसरा पद क्या है मेरे पास दूसरा पद ए टू बराबर ए टू कितना प्राप्त हुआ मेरे को एक प्राप्त हुआ एक आंसर यह हो गया तीन आंसर पास इसमें भी यह देख लो तीसरा पद ये तीसरा पद भी आ गया गया तो देखो दस्वे पक के A2 जो होता है S2 माइनस S1 A3 जो होता है S3 माइनस S2 और उसके बाद अब A10 पूछ रहा है तो क्या करेंगे S10 माइनस S9 यानि कि N की जगा पन क्या रखेंगे 10 रखेंगे तो S10 आजाएगा और N की जगा 9 रखेंगे तो S9 आजाएगा दोनों मेंसे गठाएगे तो क्या जाएगा A10 फिर उसने पूछा है चटा पद की A N N वा पद भी जग किजे N वे पद का मतलब A N तो A N जग करेंगे तो S N तो अपने पास ही इसका फोर्मला क्या हो जाएगा S N माइनस S N माइनस S1 यह N-1 कहां से आया यहां देखो 10 वा पद पूछ रहे है तो 10 में से 9 गठाया एक कम हुआ यहां पर देखो N वा पद पूछ रहा तो N में से 1 गठाएगे क्या हो जाएगा N-1 तो S N तो अपने को आई गया अब S N-1 नहीं आया यहां रखना है N-1 रख देगे तो देखो S N की जगए क्या रखा हमें 4 N-1 का N स्क्वाइर माइनस लग रहा है आगे मैंने क्या लगा दिया break it S N-1 N की जगए मेरे को क्या रखना है N-1 तो 4 कोष्टक N-1 और माइनस से N का स्क्वाइर N-1 का स्क्वाइर यह कोष्टक बंद हो गया इदर आगया मेरे पास 4 N-1 का स्क्वाइर अभी कोष्टक रहेगा खोला इसको 4 N हो गया माइनस का 4 इसको खोलेंगे A-B का होली स्क्वाइर तो यह हो जाएगा A स्क्वाइर पिलस B स्क्वाइर तो यह माइनस की वज़े से माइनस का 1 हो जाएगा माइनस 2 यह भी तो यह पिलस हो जाएगा पिलस का 2 N कोष्टक बंद हो गया अब इसको खोल देंगे 4 N-N स्क्वाइर यह अंदर गया 4 N यह पिलस का हो गया 4 अंदर गया पिलस का N स्क्वाइर उतारिए बच्चो, देखो बच्चो ये उधारन आपको समझ में आ गया होगा, पहला important question खतम हुआ अपने देखो, अब next question चलते हैं अपन, देखो next question अपने पाँ से, देखो next question है, 250 से 1000 के मद्धे, सभी तीन से भाज्ये प्राकर संक्याओं का योगफल गयाते कीजिए, 250 से 1000 के मद्धे, तो देखो ध्याम से देखना ही दर, अपना आंसर करेंगे, किसके मद्धे पूछा है, 250 से 1000 के मद्धे, तीन से भाज्ये सभी प्राकर संक्याओं का योगफल, तो अपन लिखते हैं, 250 से 1000 के मद्धे, तीन से भाज्ये संक्याओं की सूची, तीन से भाज्ये संक्याओं की क चला जाए तो दोस्व पचास में नहीं जाएगा पहली संख्याएगी दोसो बावन दूसरी कौन सी आएगी दोसो पच्पन आएगी तो देखो ऐसे करते रहे तो लास्ट में अपने पास संख्या आती है कौन सी 909 में एक अजार के बद्ध्य पूचा है एक अजार भागने जाता है तो देखो द्यान चीदेखना दोस्व और अपने पास है नहीं तो यहां देखो प्रतम पद आ गया प्रतम पद ए बराबर कितना हो गया 252 और सारवे अंतर सारवे अंतर डी बराबर अपने पास कितना आ गया 255 माइनस 252 बराबर कितना बस गया तीन और अंतिम पद मेरे को मिला कितना अंतिम पद ए ए एन बराबर नोसो निन्यान में और इसी को क्या बोलते हैं एल तो देखो अपने पास फोर्मुला है एन इस equal to a plus n-1 गुंणा में D. तो a n का मांन कितना है? 900 निन्याद में. a का मांन कितना है? 250, plus n का मांन अपने को निकालना है. और d का मांन कितना आ गया? 3. तो देखो क्या करते हैं? 900 निन्याद में, बराबर 252 आ गया. 3 को n से गुंणा किया 3N और माइनस का 3. to dachten से क्या करते है 909 में ons का 250 गठाया और प्लस का 3 जड़ा बराबर में कितना आ गए मेरे पार दियान से देखो इस में से इसको गठाएंगे कितना बस गया 9 मिचेसे दो गया तो 7 9 में से 50 गया तो कितना बस गया 4 और 9 मैं से दो गया तो 7 पिलस कितना आगये 250 लेकिन यह क्या पूछा है सभी प्राकश संक्याओं का योक्फल तो देखो योक्फल में SN का फूर्मल्ण कि आता है SN बराबर N बटा 2 A प्लस में L तो SN गया करेंगे N बटा 2 N कामान कितना आया 250 बटे में 2 A कामान कितना है मिर पास 252, एक का मान कितना है 252, और L का मान मेरे पास कितना है, 909 में तो 252 में 250 में, दो का भागद है कितना आगे, 125, इधर क्या ग्या कर रहे हैं, अपन SN ग्या कर रहे हैं तो देखो, 135 इसको जोड़ा 9, 2, 11, 9, 5, 4, 1, 15 9, 2, 11, 12, 12 अपने को योगफल गया कर रहे हैं, यह योगफल प्राप्ते हो गया उतारो उच्छा देखो, यह उधर भी आपको समझ में आ गया होगा अब देखो, बिल्कुल आसारासन सवाल है, लेकिन सारे सवाल इंपोर्टेंट है तो देखिए, अगला सवाल अपने पास दो समांतर सेडियों का सारवंतर समान है दो समांतर सेडियों अपने पास, उनका सारवंतर क्या है, समान यदि पहली समांतर सेडियों का पहला पद कितना है, आठ है और दूसरी समांतर स्रेड़ी का तीन है तो दोनों के अंद्य मद्य तीसवे पदों का अंतर ग्याते कीजिए तो देखो ध्यांचे यह यह बिल्कुल सरवाल है इधर ध्यांचे देखना अपने पास दो समांतर स्रेड़ी है कितना है मेरे पास आठ और दूसरी समांतर स्रेडी का दूसरी समांतर स्रेडी का दूसरा पद इसका भी पहला ही पद है पहला पद है इसको मालने तो छोटा ए यह कितना है तीन है एक का आठ और एक का कितना है तीन और सारवंतर दोनों में समान है सारवंतर दोनों का क्या है म दोनों कटे एधरां कितना है अपने पास एकत्ना है एख और चोटा है तो अंतर अपने पास कितना प्राप्त हुआ पांच का उतागी इसको कि देखो यह उदारन के अपने को समझ में आ गया तो देखो अगले चलते हैं अगले सवाल की और आपको दे रखा है अगला सवाल यदी अठारे ए कोमा बी और माइनस तीन समांतर स्रेडी में हैं तो ए प्लस बी क्या होगा यह छोटे-छोटी सवाल जो होते हैं इस परसनालिव में एक एक नमबर के आते हैं तो अपने लिए काफी इंपोडेंड होते हैं तो इनको देखो क अंते बदों का योग बराबर होता है अंते बदों का योग तो A प्लस में B बराबर 18-3 और A प्लस में B बराबर 18-3 गया तो कितना होगा 15 अते आप क्या लिखोगे A प्लस में B बराबर कितना होगा 15 देखो छोटा सवाल जरूर है लेकिन ये एक नमबर का परसन कई बार आ अगला सवाल करते हैं इंपोटेंट सवाल अपने ज्यान से देखना अगला सवाल है यदि एक समांतर सेड़ी के एन पदो का योगफल सं है एक समांतर सेड़ी के एन पदो का योगफल कितना है इसें तता दे रखा है एसे 2N बराबर 3S2S2S2N बराबर 3SN तो ग्यात कीजिए S3N1 पात SN क्या होगा तो देखो answer अपने पास इदर ध्यांच देखना important सवाल है ये भी N पदों का योगफल दे रखा है N पदों का योगफल N पदों का योगफल क्या है अपने पास SN SN यानि SN का formula सीद हो जाएगा SN बरावर N बटा दो 2A प्लस N माइनस 1 बुना में D ये अपने आगे काम आएगा अब चोकी अपने को क्या दे रखा है S2N बरावर 2SN S2N बरावर क्या दे रखा है 3SN और ये अपने को दे रखा है कितना 3SN तो देखो यहाँ पर SN का formula था N बाई 2 अब N की जेगा मेरे पास क्या आगया 2N तो मैं ये formula लागा देता हूँ तो इसका formula क्या हो गया 2N बाई 2 और 2A प्लस N आएगा N की जेगा क्या लागाना है मेरे को 2N माइनस का 1 और D का 1 D होई गया बरावर 3 गुणा में है SN है इस पूरा का पूरा formula 2 को अंदर से गुणा किया 2 दूनी 4 N D और 2 A का में 2 D बरावर 3 को गुणा किया 3 दूनी 6 A और 3 को N D से गुणा किया 3 N D ये क्या होगया मेरे पास 3 N D और 3 A का में 3 D सब को इधर लियाएंगे तो ध्यान से देखना बच्चो 4 A प्लस 4 N D माइनस का 2 D माइनस का 6 A और ये होगया माइनस का 3 N D और ये होगया प्लस का 3 D बरावर में क्या बच गया 0 तो 4 में से 6 गया तो माइनस का 2 A प्लस में क्या बच गया N D और प्लस में क्या बच गया D और अपने ऐसे कर देएं 2a को उधर बेज़ देते हैं nd प्लस में d बराबर में 2a समयक नमबर एक अब अपने को घ्यात करना है आगे क्या घ्यात करना है S3N अनुपात SN S3N और S3N अनुपात गया करना है SN तो वो 3N की जगे क्या रख देंगे आपर N की जगे क्या रख देंगे 3N रख देंगे तो देखो क्या बन जाएगा 3N बाइ 2 2A प्लस 3N माइनस 1 गुणा में D और नीचे बन जाएगा N बाइ 2 2A प्लस N माइनस 1 गुणा में D क्या बन जाएगा N से N कट गया 2 से 2 कट गया क्या बच गया अपने पास 3 तो 3 गुणा में 2A छोड़ दिया ऐसे कैसे 3 को अंदर वेजा तो 3 तिया 9ND और 3 को D से गुणा किया 3D और बटे में क्या बच गया 2A प्लस से 9ND माइनस का 3D और बटे में है 2A के जगह वो ही रख दिया N ड प्लस में D और प्लस का अंदी माइनस का D ये दोनों कट गये उपबर का गुणा किया तो 3ND हो गया प्लस का 3D हो गया और यह हो गया 9ND माइनस का 3D और बटे में क्या बच गया nd और nd यह हो गया 2nd तो देखो 9nd और 3nd कितने हो गया 12nd और 3d से 3d कट गया बटे में क्या गया 2nd nd से nd कट गया कितना आगे 2-12 तो 6 बटे में 1 तो अनुपात क्या हुआ आपका अनुपात होगा अनुपात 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 है या वांस ने कंप्लेट होगा उतार इसके देखो चो यह उधारन भी अपना कंप्लेट है हो गया अब चलते हैं अपने अगले क्युस्टन की और यह चल रहे हैं अपने पास कुछ इंपोर्टेंट क्युस्टन सारे तो इनको ध्यान से देखे तो देखो अगला क्युस्टन है यदि एक समांतर सिरीडी के तीन कर्मागत पद चार वटे पांच ए और दो है तो ए का मान गयाते कीजिए देखो ध्यान से देखना सवाल पे और 2 केवल और केवल तीन पत समांतर सिरीडी अपने पास क्या है चार वटे 5 ए और 2 केवल यह 3 पता है वो समांतर सिरीडी में है और एक हमान गयाते कीजिए यह आगे नहीं जा रहा कहीं पर तो देखो तीन पद होगी केवल तो अपन क्या करेंगे मद्य पद बरावर होता है a plus b b'te 2 इसको आपन a माल लेते हैं इसको b माल लेते हैं और ये क्या होगे बीच में c तो ये देखो a के बरावर क्या होगा 4 ग'te 5 plus में 2 और बटे में क्या कर देंगा अपने दो, यह मद्क्रण में इसए अपने पास तिनन क्या करते में करते हैं, आपने पास ऐञा है, यह और बंचे एकल लगाया लगवित्म कितना ओया? 5 आया क्या बतिकिया 4 और 5 दुणी 10 बटे में क्या आ गया दो तो ए बराबर कितना आ गया बराबर क्या हो गया चोधे बटे में 5 दुणी 10 इनको काट गया फाड़े सिसे दो साथ चोधर, दो पंजे 10 तो एक आमान मेरे पास कितना आ गया, साथ बटे में पांच, एक आमान मेरे पास कितना आ जाएगा, साथ बटे में पांच, ओके, कि लिएर चलो देखो तरो, तो देखो बचेगे, उदारण भी अपना कम्प्रीट हो गया, अब देखो, चलते हैं, अगले सवाल की तरफ, अगला सवाल है प्रतम एकजार धन पुरुणांकों का योगफल ग्याते कीजिए क्या दे रखा है प्रतम एकजार धन पुरुणांकों का योगफल ग्याते कीजिए तो देखो इसमें दे रखा है देखो अपन समझते हैं प्रतम एकजार धन पुरुणांक प्रतम एकजार ध यहां से एक सी इनका योगफल किरना है यहां से यहां पर हो गया प्रतम पदे प्रतमे पद ए बराबर कितना हो गया एक सारवे अंतर सारवे अंतर अपने पास कितना हो गया डी बराबर कितना हो गया दो माइनस एक बराबर एक उसके बाद अंतिम पद हो गया मेरे पास अंतिम पद अंतिम पद को मेरे पास प्रतम पद कितने है टोटल यह एक जार तो पदो की संख्या भी कितना हो गया मेरे पास है पदो की संख्या पदो की संख्या एन बराबर कितना हो गया एक हजार अपने को क्या गया करना इसमें योगफल गया किना क्या गया करना है योगफल तो देखो अब क्या लेंगे अगे यह अंतिम्पद एए न बेरावर हजार जो देखें यह लगा देते हैं EL स्ट एब टो एन बता दो या न यानी एक जार बते Presto और एक को मान कितना है मेरे पास एक है उसके बादे इन कमान कितना है मेरे पास100 कितना है 1000 तो SN कितना आ गया 1000 में दो का भाग दिया 500 और 1000 में एग जोड़ा एक जार है एक गुणा करेंगे कितना आएगा जीरो ये लगाए 00500 और पांच तो अपने क्या हो गया SN पदों का योग कितना आ गया देखो अपने पास पता लगा प्रतम एकजार धन पुरुना को योगफ़ पूछा है एकजार दन पूणा कोणते होगे एक दो तिन लास्ट में कहां तक एकजार तक प्रतम पध हो गया सारवंतर हो गया और अंतिम पध हो गये 1 पदो किसम न क्या होगी 2 पूछ रहे पदो का योग पर एसन बराबर एन वट दो ए प्लस में एल या मान रखके सारे अपने पास ये सन का मान प्राप्ते हैं हो गया उतार ये सवाल इसको तो देखो चो ये सवाल भी अपने को समझ में आगया होगा अब देखो नेक्स आउल करते हैं देखो नेक्स सवाल है चार संक्याइं समानतर स्रेडी में हैं क्या है चार संक्याइं समानतर स्रेडी में हैं यदि इनका योग 20 है तता इनके बर्गों का योग कितना है 120 तो संक्याइं याते कीजिए देखो अपने जब संक्याओं का चयन करते हैं तो अपने पास कुछ भी स सेस्ता हैं इदर देखो जैसे अपने इसका आंसर करने जाएंगे अब चार संख्या हैं अपने पास समांतर सेड़ी में तो अपने इसको ऐसे भी कर सकते हैं देखो माना पहली संख्या माना पहली संख्या माना पहली संख्या अपने पास जब चार संख्यां का चैन करना होता ह तो उनका कर्म यह यहता माना पहली संक्या A1 बराबर A-3D और दूसरी संक्या अपन ग्याद करते हैं दूसरी संक्या A2 बराबर A-D और तीसरी संक्या कौन सी हो जाएगी तीसरी संक्या है अपने पास A3 बराबर A-D और चतुर्त संक्या कौन सी हो जाएगी यह अपने पास हो और इसमें दो इस्तितिया दे रखिए यदि इनका योग 20 है और इनके वर्गों का योग 120 है तो संख्याएं ग्याते कीजिए तो देखो प्रतम इस्तिति क्या है मिरे पास फर्स्ट केस क्या है प्रत्मिस्तिती देखो इन सब का योग तो A-3D प्लस से A-D और A-D और A-D और A-3D इन सब का योग कितना है मेरे पास है 20 है तो देखो A, A, A और A कितना हो गया 4A हो गया बराबर में 3D से 3D इधर कटी गया D से D कट गया कितना आगया 20 और A का मान मेरे पास कितना प्राप्त हुआ 20 बटे 4 बराबर 5 एका मान कितना प्राप्त हो गया मेरे पास 5 यह फर्स्ट कंडिशन कंप्लेट second case में क्या बोल रहा है ये कि यदि इनके वर्गों का योग इन सबके वर्गों का योग कितना है 120 तो इनका वरक करेंगे अलग अलग से a-3d का square a-d का square और a-d का square और plus में a-3d का square बराबर में कितना है 120 अब ये सारे में formula लग जाएगा a-b का holy square a-b का holy square a plus b का holy square तो देखो कैसे खोलते हैं अपन a square plus a b square b कितना 3d ये हो गया 9d का square और minus 2ab तो 3 दो नी 6ad ऐसे इसको खोल दो a square plus d square और minus 2ad ऐसे ये खोल जाएगा a square plus d square plus 2ad और ये खोलेगा a square plus a 9d square और plus 3 दो नी 6ad बराबर में 120 ये आगया अपने पास तो देखो 6ad से 6ad कट गया और 2ad से 2ad कट गया तो क्या बच किया मेरे पास एक दो तीन और 4 4a square आ गया और 9d square एक 10 हो गया 9 और एक कितना हो गया 10 और एक 11 और 9 20d square plus 20d square बराबर में 120 अब ये मान अपन रख देंगे अपर द्यान से देखो ये मान एक का मान मेरे पास जो 5 आया है वो यहां रख देंगे तो देखो क्या करेंगे 4 5 का square plus 20d square बराबर 120 तो यहां देखो 25 पच्चीश पच्चीश ओक 100 उदर गया 20d square बराबर 120-100 और बराबर में क्या बच गया मेरे 5 से 20 तो देखो d square निकाड़ गया एक तो डी का मान कितना आएगा पिलस माइनस का एक क्योंकि रूट लग जाएगा टी का मान कितना आगे पिलस माइनस का एक अब यदि एक का मान मेरे पास 5 आगया और डी का मान क्या आगया पिलस माइनस का एक आगया तो मैं यदि एक का मान 5 और डी का मान पिलस का एक लेता हूँ तो ये चारो पत क्या आएंगे तो देखो पहला पर द्मिन क्या वाना है एवन बराबर ए माइनस 3D तो देखो ए माइनस 3D कितना है मेरे पास 5 माइनस 3 गुणा डी कितना है एक तो 5 माइनस 3 कितना बसीया 2, a2 कितना जाएगा, या रखो, a-d है न, a कितना है, 5, d कितना है, 5 में से गया, तो 4, a3 कितना जाएगा, 5 है, और प्लस में, a कितना जाएगा, 6, और a4 कितना जाएगा, 5 प्लस में, 3 गुणा 1, बराबर, 5 प्लस से 3 बराबर, कितना गया, 8 हागे, कितना गया मेरे पांस है, 8 ये चारो पता आगे यदि मैं लेता हूँ A बराबर 5 और D का मान क्या लेता हूँ माइनस का 1 देखो क्या होगा ऐसे रखेंगे A1 बराबर A-3D है तो A का मान मैंने क्या रखा 5 और माइनस 3 गुणा D का मान रखो माइनस का 1 तो 5 प्लस 3 बराबर कितना हो गया 8 A2 का माना जाएगा A-D तो A तो 5 हो गया D का है minus के 1 plus का है जाएगा 5 और 1 6 और A3 निकाड़ूँगा A plus D A कितना है मेरे पास 5 और D कितना है minus 1 कितना है 4 और A4 निकाड़ूँगा तो A plus में 3D A का मान कितना है 5 और 3 गुणा डी कामान कितना एक पांच माइनस तीन बराबर दो तो ध्यान रखिए बच्छों यहाँ पर यदि मैं ये दोनों मान लेता हूं तो समांतर सेडी क्या बनेगी दो चार छे आठ और यदि ये लेता हूं आठ छे चार दो बन जाएगी ये देखो सवाल बिलकुल इंपोटेंट सवाल है इसको ध्यान से समझना और उतारो देखो ये परसन भी अपने को समझ में आ गया बड़ा अच्छा समझ में आया होगा अब देखो एक अगला कुस्ष्ण करते हैं अगला कुस्ष्ण है यदि किसी समांतर सेड़ी का सात्वा और तेर्वा पद कितना है चोंतिस और चोंसट है तो इसका अठार्वा पद ग्याते कीजिए सात्वा और तेरोव पद 34 और 64 है तो इसका अठारोव पद ग्याते कीजिए तो देखो ये बिल्कुल सवाल ये भी सलन सवाल है सात्वा पद इधर ध्यान से देखेंगे सात्वा पद अपने पास कितना है 34 है, सात्वा पद कितना है तेरवी पक्को क्या लेखा गया 64 और तेरवी पक्को क्या बोलेंगे A प्लस में 12D बरावर में कितना हो गया 64 समिकरन नमबर 2 अब देखो समिकरन 1 में से क्या करेंगे समिकरन 2 को गठाएंगे समिकरन 1 में से समिकरन 2 को समिकरन 2 को गठाने पर सम्मिकर्ण 2 को गठाने पर तो गठाएंगे देखो A पिलस में 6D बराबर 34 और A पिलस में 12D बराबर 64 गठाया तो माइनस माइनस और यह माइनस दोनों कट गे 12 में से 6 गया तो माइनस का 6D और 64 में से 34 गया तो माइनस का 30 दोनों कट गे D की value क्या आगी 30 बटा 6 बराबर 5 D का मान सम्मीकरण 1 में रख देंगे तो देखो कैसे करते हैं D का मान सम्मीकरण 1 में रखने पर सम्मीकरण 1 में रखने पर तो देखो सम्मीकरण 1 क्या है मेरे पास A पिलस में 6 D बराबर 34 तो A पिलस में 6 गुणा D D का मान कितना है, 5, बराबर में 34, तो A बराबर 34 माइनस 30, A बराबर कितना हो गया, 4, A का मान भी कितना प्राप्त हो गया, 4, और D का मान मेरे पास कितना प्राप्त हो गया, 5 प्राप्त हो गया, क्या पूछ रहा है, अठारवा पद, माना इसका अठारवा पद, क्या है मेरे प एक प्राप्त हुआ है अपने पांच से अठापत हुआ भाइज फाहरे मैं तो टो कि हुगा है आट हागान मarais प्लस मेंफने लेक्ष zarand सत्रह 25 ओरप्ष्यासी और चार कितना होगया नव असी यह कितना लिखोगे अनल लूत अपने पास कितना प्राप्त हुआ नोवासी यह सवाल अपने कंप्रिट होगी देख़ो समानतर से रिडी के अपने तीनों परस्णावलिया खतम होगी और इसके कुछ मैत्वन परसंथे वो सारे सवापत होगी यदि आपने अभीत्ता के सब्सक्राइब नहीं किया है तो केर